दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम mock test नंबर 19 करने वाले हैं। उसमें कुछ बेहतरीन क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं और अंत में जो पजल का पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है उसे भी आपने ज़रूर ट्राई करना है। अब वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब भी कोई क्वेश्चन आएगा उसे आपने पहले पॉज कर लेना है, वीडियो को खुद से ट्राई करनी है करने की, उसके बाद ही आपने वीडियो को प्ले करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस का। अब यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया है एक दुकानदार 10% लाभ लेकर चावल बेचता है एवं जिस बटखरे का प्रयोग करता है वह 20% कम है, तो कुल लाभ परसेंटेज क्या होगी। अब इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। अब देखो, सबसे पहले तो वो 10% लाभ तो वो ऐसे ही ले रहा है। 10% लाभ पर मान लो कोई वस्तु 100 रुपये की थी, उसे 110 में बेच रहा है, है ना। फिर यहाँ पर 20% कम भी तोड़ रहा है, जैसे मान लो 100% है, उसमें से ये 20% कम तोड़ रहा है, इसे माइनस करो कितना आएगा, 20 में से 100 माइनस करोगे तो 80 आएगा, कितने में, 100 में, तो इसकी परसेंटेज हम निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा 25%। अब हमने बस इसे जोड़ना है। इसे जोड़ेंगे कैसे, तो सबसे पहले आपने इसे प्लस करना है 10 जमा 25, है ना। उसके बाद आपने क्या करना है, जो आपको ये दिख रहा है इसे आपने करना है यहाँ पर प्लस, फिर आपने यहाँ लिख लेना है 25 गुना 10 बटा में 100। तो बस इसे आप सॉल्व कर लोगे। इस टाइप के क्वेश्चन को बस आपने ऐसे ही सॉल्व करना है। यहाँ आ जाएगा 35 जमा ये हो जाएगा 250, 100 से भाग दोगे तो यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट फाइव जीरो। तो जब 35 को 2.50 से ऐड करेंगे तो कितना होगा, 37.5 होगा, या फिर 37.50 इसे ऐसे लिख सकते हैं। तो इतना इसे यहाँ पर लाभ होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। I hope आपका भी यही आंसर आया होगा। अब इन वीडियोस को देखने के बाद आपको पता लगेगा किस प्रकार का लेवल रहेगा एग्जाम का, कितना आपको और पढ़ना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि है नंबर सीरीज का। यहाँ कहा गया है निम्न संख्या श्रेणी में असंगत पद ज्ञात करें। अब ज़रूरी नहीं है कि आपसे यही पूछ लिया जाए कि यहाँ क्या आएगा, इनमें से कोई एक गलत है वो हमने बतानी है। हमेशा मैं यही कहता आया हूँ, जब भी सीरीज़ आपकी पहले घट रही हो, बढ़ रही हो, घट रही हो, बढ़ रही हो, तो ऐसा भी हो सकता है कि दो सीरीज़ एक साथ दे दी गई हो। तो यहाँ भी वैसा ही हुआ, जैसे आप देखोगे 2 3 3 4 5 6 एक एक ऐड हो रहा है, है ना, ये हमें पता लग चुका। इसी प्रकार से जब आप इस सीरीज़ को देखोगे 11 से 21 हुआ, 21 से यहाँ पर 32, 41, 51, एक चीज़ नोटिस करो, 11 से 21 हुआ मतलब कि यहाँ पर 10 का ऐड हुआ, फिर यहाँ पर 32 हुआ लेकिन यहाँ 11 का ऐड हुआ, आगे भी हमारा 10 का ही एडिशन चला है, है ना। इसका मतलब ये असंगत है, 32 यहाँ नहीं आना था, यहाँ पर 31 आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसका मुझे आपने कमेंट करके ज़रूर आंसर बताना है, तो मैं बता पाऊंगा आपने रैंकिंग एंड ऑर्डर अच्छी तरीके से पढ़ा है, और जिसने अभी तक नहीं पढ़ा है डिस्क्रिप्शन में चेक करें।
या फिर आप प्लेलिस्ट पर जाइए, वहाँ पर आपको reasoning for HP police constable लिखा दिखाई होगा। तो आपने बस क्लासेस ऊपर करनी है जब तक आपको वहाँ पर जो थंबनेल होगा उसमें यहाँ पर रैंकिंग ना लिखा हो, तो एक जगह लिखा होगा रैंकिंग, तो बस उस वीडियो को देखते जाओ, चार से पाँच वीडियो उस तरह की मिल जाएगी, तो आपका ये पूरा टॉपिक सॉल्व हो जाएगा, आपको समझ आ जाएगा। अब I hope आपने इसका कमेंट मुझे किया होगा। देखो कमेंट ना करो या करो, आपका ही उसमें फ़ायदा है, क्योंकि आप ही नई चीज़ सीखने वाले हो। कमेंट करोगे और अगर आपका ठीक हो जाता है तो तो सही है, अगर गलत हो जाता है तो ये चीज़ आपको याद रहेगी कि हाँ उस समय ऐसा हुआ था, इस क्वेश्चन को मैंने ऐसे गलत किया था। तो यहाँ देखो, यहाँ कहा गया है राम का जो है बाएं से स्थान बारहवां है, ये कोई पंक्ति है, यहाँ पर बारह व्यक्ति बैठे हैं और यहाँ पर राम है, है ना, ये क्वेश्चन में कहा गया है। श्याम का दाएं से छब्बीसवां है, दाएं से छब्बीसवां है, हो सकता है छब्बीस यहाँ आए या हो सकता है इसे ओवरलैप करके छब्बीस यहाँ आए, ठीक है, मान लिया। पंक्ति में न्यूनतम व्यक्ति फाइंड करना है, जब भी न्यूनतम व्यक्ति कहा जाए तो इसका मतलब ओवरलैप हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, ओवरलैप हुआ है कि इस ओर से यहाँ कहीं छब्बीस में है वो, ठीक है, ये आपने मान लेना है, ओवरलैप हुआ है, न्यूनतम में हमेशा ओवरलैप होता है। इन दोनों के बीच में पंद्रह विद्यार्थी बैठे हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन पूरा चेंज हो जाता है। अब एक चीज़ आप मुझे बताइए, जब यहाँ से राम के तक सिर्फ बारह ही लोग बैठे हैं और ये दाईं ओर से छब्बीसवें नंबर पर इस बारह के, एक से बारह के बीच में किसी भी नंबर में आएगा, है ना, एक से बारह के बीच में किसी भी नंबर में आएगा, होगा चाहे ये एक पर ही आए, तो भी इनके बीच में पंद्रह व्यक्ति कैसे बिठाएंगे, जब बारह ही जगह है तो पंद्रह लोग कैसे बिठाएंगे। इसलिए हमेशा क्वेश्चन को आपने, जैसे यहाँ कहा है पंद्रह व्यक्ति बैठे होंगे, तो पंद्रह माइनस दो करना है, माफ़ कीजिएगा इसमें नहीं, जो सबसे छोटी संख्या दी गई है, सबसे छोटा जो नंबर हमारे पास यहाँ राम का स्थान दिया गया है, तो राम में करें बारह माइनस दो दस, मतलब बीच में सिर्फ दस ही व्यक्ति बैठ सकते हैं। अगर ग्यारह व्यक्ति भी दिया गया होता तो भी क्वेश्चन गलत होता, यहाँ आएगा कांट बी डिटरमाइंड, हम निर्धारित नहीं कर सकते। तो ये हो चुके हमारे बेसिक क्वेश्चन। तो चलिए चलते हैं आज के मेन क्वेश्चन पर, उसमें भी आपने वीडियो पॉज करनी है और खुद से ट्राई करना है क्वेश्चन को करने की। बात करते हैं मेन क्वेश्चन की। ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये टू वेरिएबल बेस्ड होते हैं। यहाँ पर दो चीज़ें दी गई होती है, हमने दो चीज़ें अरेंज करनी होती है, पहले तो व्यक्ति, दूसरा उनका स्थान, एज या कोई मनपसंद चीज़, ये चीज़ें हमने इनके अरेंज करनी होती है। क्वेश्चन कहा गया है आठ व्यक्ति दो समांतर पंक्ति में इस प्रकार बैठे हैं कि प्रत्येक पंक्ति में चार चार व्यक्ति है तथा अगल बगल बैठे व्यक्तियों के बीच बराबर दूरी है। पंक्ति एक में है पी क्यू आर तथा एस बैठे हैं और उनका मुख दक्षिण की ओर है। पंक्ति दो में ए बी सी डी बैठे हैं, उनका मुख उत्तर की ओर है। अतः दी गई व्यवस्था के अनुसार एक पंक्ति में एक व्यक्ति का मुख दूसरी पंक्ति में किसी दूसरे व्यक्ति के मुख के ठीक सामने है, तो उनमें से प्रत्येक का संबंध अलग-अलग स्थानों से है। मतलब कोई दिल्ली से है, कोई जयपुर, पटना, पुणे, चेन्नई, मुंबई, शिलोंग तथा सूरत, परंतु आवश्यक नहीं इसी क्रम में। अब ये हमारा क्वेश्चन होता है यहां से स्टार्ट। दिल्ली का व्यक्ति सी की ओर मुख करने वाले व्यक्ति के दाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। दिल्ली के व्यक्ति के निकटतम पड़ोसी का मुख पटना के व्यक्ति की ओर है। अब देखो यहाँ पर हमसे दो पॉसिबिलिटीज हमने बनानी है। देखो ये सबसे पहले तो दो खाने बना लो। अब यहाँ कहा गया है ऊपर कौन बैठेगा, तो ए बी सी डी है हमारे दूसरी पंक्ति में और पी क्यू आर एस है हमारी पहली पंक्ति में, तो सी मतलब यहाँ नीचे आएगा। क्वेश्चन में कहा है कि दिल्ली का व्यक्ति सी की ओर मुख करने वाले व्यक्ति की, वाले व्यक्ति के दाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। अब दिल्ली का व्यक्ति है ना, दिल्ली का व्यक्ति सी की ओर मुख करने वाले व्यक्ति के दाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। अब मान लो सी हमारा यहाँ बैठ रहा है, है ना। अब सी की ओर मुख करने वाला व्यक्ति मान लो ये है, मान लिया हमने, क्वेश्चन में यही कहा गया है, मुख करने वाले व्यक्ति के दाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। अब ये व्यक्ति देखो किस ओर देख रहा है, ये देख रहा है इस ओर, है ना, दायां इसका इस ओर होगा। तो पहला दूसरे स्थान पर कौन आएगा, जो व्यक्ति है दिल्ली से, तो लिख लो यहां पर दिल्ली के लिए मैं डी ई एल यूज कर लूंगा, ठीक है, दिल्ली, इनकी कम करते हैं, तो यहां आ जाएगा हमारा दिल्ली वाला पर्सन। अब यहां कहा गया है दिल्ली के व्यक्ति के निकटतम पड़ोसी का मुख पटना के व्यक्ति की ओर है। तो मतलब जो दिल्ली के व्यक्ति के निकटतम पड़ोसी का मुख, अब देखो दिल्ली का पड़ोसी एक तो ये हो सकता है, एक हो सकता है यहाँ पर भी हो, है ना, ये भी तो हो सकता है। तो मतलब जो यहाँ व्यक्ति आएगा या फिर यहाँ व्यक्ति आएगा वो कहाँ से होगा, वो होगा पटना से, ये भी हमने मान लिया, लेकिन हमें ये पता नहीं है कि यहाँ पर आएगा कौन। चलो इसे अरेंज करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज हम लेंगे। पहले पहली पॉसिबिलिटी में मैं ये मानकर चलूँगा कि इसका कोई पड़ोसी नहीं है, है ना, दिल्ली की साइड में कोई यहाँ कोई व्यक्ति नहीं आ रहा। और दूसरी पॉसिबिलिटी में मैं ये मानकर चलूँगा कि इसका कोई पड़ोसी है। तो ये मैं दूसरी पॉसिबिलिटी लिख रहा हूँ और पहली पॉसिबिलिटी मैं यहाँ बना लेता हूँ कि इसका कोई पड़ोसी ही नहीं है। तो दिल्ली ही सबसे लास्ट में आता है, फिर एक दो तीन चार व्यक्ति, चार व्यक्ति हो चुके। तो यहाँ पर भी मैं ऐसी ही अरेंजमेंट करूँगा। तो सी कहाँ आएगा हमारा, तो सी आ जाएगा यहाँ पर। तो ये हमने बना लिया क्वेश्चन यहाँ पर। अब यहाँ पर कहा गया है, साफ-साफ कहा गया था कि दिल्ली के व्यक्ति के निकटतम पड़ोसी का मुख पटना के व्यक्ति की ओर है। अब यहाँ पर देखो इसका जो निकटतम पड़ोसी ये है, इसका मुख पटना के व्यक्ति के वाले की ओर है, तो यहाँ हमने पटना मान लिया। अब यहाँ पर दो स्थान पर पटना आ सकता है, तो हो सकता है पटना यहाँ आए, हो सकता है पटना यहाँ आए, तो दोनों जगह हम मानकर चलते हैं। अब यहाँ कहा गया है पटना के व्यक्ति तथा बी के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है।
तो यहाँ देखो, अगर हम पटना का व्यक्ति यहाँ बैठा लेते हैं तो यहाँ पर हम इसके बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है जो कि है बी, है ना। तो हो सकता है, देखो इस ओर तो ये जाएगा नहीं क्योंकि यहाँ तो और व्यक्ति बचे नहीं, हो सकता है बी यहाँ आए और हो सकता है बी यहाँ आए इस क्वेश्चन के अनुसार कि पटना का व्यक्ति यहाँ आए और बी यहाँ, या ये भी हो सकता है पटना यहाँ आए और बी यहाँ पर, है ना। तो ये इंटरचेंज हो सकते हैं आपस में। अब यहाँ कहा गया है कि पटना और तो बी हमारा यहाँ आ जाएगा, पटना और बी के बीच में एक व्यक्ति बैठे हैं। अब आगे की गई है बात कि बी की ओर मुंह करने वाला व्यक्ति पी के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। तो बी की ओर जिसने मुंह किया हुआ है वो पी के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है और ये दक्षिण दिशा की ओर देख रहे हैं, इनका बाएं इस ओर को होगा। तो पी यहाँ पर आ जाएगा तो ही तो पी के बाएं दूसरे स्थान पर ही आएगा, तो पी हम यहाँ मानकर चलेंगे, तभी तो पी के दाएं दूसरे स्थान पर ये आएगा जिसका मुख बी की ओर है, है ना। अब यहाँ कहा गया है बी के निकटतम पड़ोसी का मुख जयपुर के व्यक्ति की ओर है। तो बी का जो निकटतम पड़ोसी है इसका मुख किस ओर है, जयपुर के व्यक्ति की ओर। तो यहाँ पर हम क्या मान लेंगे, यहाँ पर हम मान लेंगे जयपुर, क्योंकि इसका तो एक ही पड़ोसी है। अब यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ क्या होगा, जो निकटतम पड़ोसी है इसका मुख जयपुर की ओर है, तो यहाँ पर जयपुर है। अब यहाँ दिल्ली आ चुका है, तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा जो है वो बी नहीं आएगा, क्योंकि बी का जो पड़ोसी है उसका मुख पटना के व्यक्ति जो जयपुर का है उसकी ओर उसका मुख है, तो इसका मुख तो देखो दिल्ली की ओर है और यहाँ पर इस ओर तो कोई व्यक्ति आएगा नहीं, है ना। तो इसका मतलब इसे हम यहाँ पर कट कर देंगे, यहाँ पर आ जाएगा हमारा बी, हमारा यहाँ पर ही आएगा और यहाँ आ जाएगा हमारा पटना, है ना। ये हमारा यहाँ पर सेट हो चुका है। अब आगे बात करते हैं, आगे कहा गया है जयपुर के व्यक्ति की ओर मुंह करने वाला व्यक्ति पुणे के दाएं दूसरे व्यक्ति के, पुणे के व्यक्ति के दाएं दूसरा है। मतलब कि जो व्यक्ति जयपुर के व्यक्ति की ओर मुंह करने वाला व्यक्ति, तो मतलब इसकी बात कही जा रही है, जो ये है इसके बारे में ये बात कही गई है कि पुणे के व्यक्ति के दाएं दूसरा है। अब इसका ये इस तरफ को देख रहे हैं तो दायां ये होगा, तो मतलब इस ओर से होगा, तो पुणे का दायां दूसरा, तो पुणे अगर यहाँ आता तो ही दायां दूसरा होता ना, पहला दूसरा, लेकिन यहाँ तो दायां दूसरा होगा नहीं, यहाँ पर तो पटना बैठा है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये इक्वेशन हमारी हो चुकी है गलत, कि हमने ये मानकर चले थे कि डी का कोई पड़ोसी है, क्योंकि दो पड़ोसी हैं तो दो पड़ोसी उसके नहीं होंगे। हमने यहाँ मानकर चले थे कि उसका केवल एक ही पड़ोसी है, तो एक पड़ोसी यहाँ पर बैठ रहा है। तो यहाँ लाइन पढ़ते हैं फिर से कि यहाँ पर कहा गया था जयपुर की ओर मुख करने वाला व्यक्ति पुणे के व्यक्ति के दाएं दूसरा है, तो मतलब यहाँ पर हमारा आ जाएगा पुणे वाला व्यक्ति जो पुणे से है। अब यहाँ आगे कहा गया है जयपुर के व्यक्ति तथा एस के बीच केवल एक व्यक्ति है। जयपुर और एस के बीच में केवल एक व्यक्ति है। इस ओर तो एस आएगा नहीं क्योंकि यहाँ तो जगह ही नहीं बच रही, तो एस यहाँ पर यहाँ आ जाएगा, जो व्यक्ति दिल्ली का है, जो व्यक्ति दिल्ली का है उसी ओर एस आएगा, है ना।
जो व्यक्ति कहाँ का है, जो व्यक्ति है दिल्ली का, तो उसी ओर यहाँ पर आएगा। तो अब यहाँ पर हमने इसे अरेंज कर लिया, आर का मुख सूरत के व्यक्ति की ओर है। अब जो आर है वो सूरत की ओर देख रहा है। अब यहाँ देखो आर जो है, आर को हम यहाँ बैठा सकते हैं क्या? यहाँ पर तो सूरत आएगा, सी तब सूरत आ जाएगा, लेकिन अभी ये हमें पता नहीं है कि उसे कहाँ बैठाना है। आर जयपुर या मुंबई का नहीं है, जो यहाँ पर क्लियर हो चुका है। आर ना यहाँ आएगा और ना ही वो मुंबई में आएगा, तो इसका मतलब आर के लिए एक ही जगह बच रही है यहाँ पर। और क्वेश्चन में ही कहा गया है कि आर का मुख सूरत के व्यक्ति की ओर है, तो इसका मतलब बी जो है हमारा वो कहाँ से है, वो सूरत से है। आगे क्या कहा गया है, आर जयपुर या मुंबई का नहीं है, जयपुर का नहीं है, मुंबई का नहीं है, दो ही जगह बच रही है। कौन कौन सी? अभी पूरी जगह है यहाँ पर। अभी हम यहाँ पर इस क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ कहा गया है डी का निकटतम पड़ोसी शिलोंग का है। अब डी का निकटतम पड़ोसी शिलोंग का है। अब अगर हम यहाँ पर डी को यहाँ लेते हैं तो यहाँ शिलोंग कहाँ से आएगा, यहाँ तो पटना है, तो डी के लिए एक जगह बचती है यहाँ पर, तो सी हमारा कहाँ से आएगा, शिलोंग का आएगा। शिलोंग का आ चुका ये, है ना, ये हमने पूरे व्यक्ति बैठा लिए। एक व्यक्ति बच रहा है पुणे, तो यहाँ पर ए आएगा, क्योंकि ए बी सी डी हमारे चार व्यक्ति नीचे थे और पी क्यू आर एस जो हमारे वो यहाँ तीन व्यक्ति थे, पी क्यू आर थे या फिर एस टी थे, देखते हैं ज़रा, तो पी क्यू आर एस थे, तो यहाँ पर हमारा कौन आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। ये हमने व्यक्ति बैठा लिए बिल्कुल आसानी से। अब बस यहाँ पर जगह बैठानी है। अब दो जगह हमारे पास बच रही है, क्योंकि नीचे देखो जो हमने ये नीचे वाले व्यक्ति हैं इनके तो हमने जगह भी बैठा ली कि ए जो है वो मुंबई का है, डी पटना का है, सी हमारा शिलोंग का है, बी हमारा सूरत का है। यहाँ पर भी हमें पता लग चुका है एस दिल्ली का है, पी का नहीं पता लगा, क्यू जयपुर का है। आर के रिस्पेक्ट में बात कही गई है कि आर जो है मुंबई और जयपुर का नहीं है। अब दो ही जगह बच रही है, एक तो मुंबई, एक आपकी चेन्नई। तो इसका मतलब जो पी है वो मुंबई से है, पी हमारा मुंबई से है और ये चेन्नई से है, क्योंकि हमारे पास जो जगह बच रही थी वो बच रही थी हमारे पास चेन्नई और मुंबई। बाकी जयपुर, पटना, पुणे, दिल्ली, शिलोंग, सूरत ये तो हमने कवर कर ली थी। मुंबई और चेन्नई बच रही थी, तो उस तरह से हमने इसे यहाँ पर फुलफिल किया। देखो थोड़े से कंफ्यूजिंग क्वेश्चन ये होते हैं, जितनी प्रैक्टिस करोगे तो ही आप इन्हें बेहतर तरीके से कर पाओगे। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब यहाँ पर क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे, क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछा जा सकता है कि शिलोंग का रहने वाला कौन है, सूरत का रहने वाला कौन है, चेन्नई का रहने वाला कौन है, या फिर जयपुर से कौन बिलोंग करता है, जो जयपुर का है उसका बाएं दूसरे स्थान पर कौन है। तो आप देखोगे जयपुर का है तो बायां दूसरा यहाँ पर कोई नहीं आएगा, तो कोई नहीं आएगा तो उसके रिस्पेक्ट में क्या आंसर होता है, तो उसके रिस्पेक्ट में होता है नन ऑफ these या फिर कांट बी डिटरमाइंड। बच्चे कई बार गलत ही अनुमान लगा लेते हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि पटना के दाएं दूसरे स्थान पर कौन है, तो बी है, कहाँ से है, सूरत से है। तो इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो ये थे आपके टू लाइन बेस्ड आपके सिटिंग अरेंजमेंट, द्विपंक्ति बैठक व्यवस्था। सिंगल वेरिएबल भी हमने किया, टू वेरिएबल भी हमने किया, इससे ऊपर आपका नहीं आएगा, थ्री वेरिएबल नहीं पूछा जाता है, इतना हाई लेवल नहीं होता है पुलिस के लिए। तो बस ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में।